मेरे प्यारे देश्वासियों, इस 25 वर्ष का अमृत काल के लिए जब हम चर्चा करते हैं तब मैं जानता हूँ, शुरोतिया अनेक है, मर्यादाएं अनेक है, मुसिबते भी है, बहुत कुछ है, हम इसको कम नहीं आते हैं, रास्ते खोचते हैं, लगातार कोशिश कर रहे हैं, लेकिन दो विश्वों को तो मैं यहाँ चर्चा करना चाहता हूँ, चर्चा अनेक विश्वों पर हो सकती है, लेकिन मैं भी समय की सीमा के कारते हैं, दो विश्वों पर चर्टा करता है और मैं मानता हूँ हमारे इन सारे चुनोतियों को कारण विकृतियों के कारण विमारीयों के कारण इस पतीज साल का अमरत काल इस पर शायद अगर हम रहते समय रहते नहीं चेते, समय रहते समाधान नहीं किये, तो वो ये विक्रार रूप ले सकते हैं, और इसलिए मैं सब की चर्चा न करते हुए, तो पर जुरूर चर्चा करना चाहते हुए, एक है प्रष्टाचार, दूसरा है भाई भति जावाद, परिवारवाद, भारत जैसे लोग तंत्र में हैं, जहां लोग गरीबी से जूज रहे हैं, जब यह तरफ से देखते हैं, एक तरफ वो लोग है, जिनके पास रहने के लिए जगा नहीं है, दूसरी पार वो तरफ लोग है, जिनको अपना चोरी किया हुआ माल रखने के लिए जगा नहीं है, ये स्थित्य अच्छी नहीं है और इसलिए हमें प्रस्टाचार के खिलाब पूरी ताकत से लड़ा है पिछले आठ वर्चों में डारेक बेनिफिट ट्रांसफर के द्वारा आधार मोबाइल इंसारिस आधूनिक व्यवस्ताओं का उप्योग करते हुए दो लाग करोड रुपिय जो गलत हातों में जाते थे उसको बचा करके देश की भलाई के लिए काम लगानायमें हम सपल हुए जो लोग पिछरी सरकारों में बैंकों को लूट लूट करके भाग गए उनकी संपतिया जपत करकर के वापिस लाने की कोशिश कर रहे हैं कईयों को जेलों में जीने के लिए मजबूर करके रखा हुआ है हमारी कोशिश है जिनोंने देश को लूटा है उनको लूटाना पड़े वो स्तिती हम पादा करेगी हाई यू बहनों अब ब्रस्टाचार के खिलाब मैं साब देख रहा हूं कि हम एक निर्णाय कालखन में कदम रख रहे हैं बड़े बड़े चमरबंदी भी बच नहीं पाएंगे इस मिजाच के साथ प्रस्टाचार के खिलाब एक निर्णाय कालखन में अब हिंदुस्तान कदम रख रहा है देख और मेलाल के लिए कि प्राचीर से बड़ी जिम्मेवारी के साथ क्या रहा हूं और इसलिए भाईयो प्रस्टाचार दीमक की तरह देश को खोखला कर रहा है कि मुझे इसके खिलाब लड़ाई लड़े लड़ाई को तेज करना है निर्णा एक मोड़ पे लेकर करके ही जाना है तब मेरे 130 करोर देशवाती आप मुझा सिर्वात दीए आप मेरा साथ दीजिए मैं आज आपसे साथ मांगने आया हूं आपका संयोग मांगने आया हूं ताकि मैं इस लड़ाई को लड़ पाऊं इस लड़ाई को देश जित पाएं और सामान्य नागरी की जिंदगी प्रस जिए चिंद से शान मां शान के लिए जीने के लिए रास्ताक बनाना चाहता हूं और इसलिए मेरे प्यारे देश वास्यों आप यह चिंतर के विश्यार है कि आज देश में प्रश्टाचार के प्रति नफरत तो दिखती है प्यक्त भी होती है लेकिन कभी-कभी प्रश्टाचारियों के प्रति उधारता बरती जाती है किसी भी देश में ये थोभा नहीं देगा कई लोग तो इतनी बेशर्मी तक चले जाते हैं कि कौट में सजा हो चुकी हो प्रश्टाचारी सिद्ध हो चुका हो जेल जाना तय हो जेल गुजार रहे हो उसके बावजुद भी उनका महिमा मंदन करने में लगे रहते हैं उनकी शान्शोकत में लगे रहते हैं उनकी प्रतिश्टाबनाने में लगे रहते हैं अगर जब तक समाज में गंदनिकी के प्रती नफरत नहीं होती है स्वच्चता की चेतना जगती नहीं है जब तक ब्रस्टाचार और प्रस्टाचारी के प्रती नफ्रत का भाव पैदा नहीं होता है सामाजी गुर्प से उसको नीशा देखने के लिए मजबूर नहीं करते तब तक एक मानस्री का खत्म होने वाली ने और इसलिए प्रस्टाचार के प्रतिवी और प्रस्टाचारियों के प्रतिवी हमें बहुत जागरूख होने की जरूब है दूसरी एक चर्चा मैं करना चाहता हूँ भाई भतीजाबाद और जब मैं भाई पती जावाद परिवारबाद की बात करता हूं तो लोगों को लगता हैं मैं जिर्व राजनितिक शेत्र की बात करता हूं जी नहीं दुर्भाग्य से राजनितिक छेत्र की उस बुराई ने हिंदुस्तान की हर संस्थाओं में परिवारबात को पोशित कर दिया है परिवारबात हमारी अनेग संस्थाओं को अपने में लपेटे हुए है और उसके कारण मेरे देश की टैलेंट को नुक्षान होता है जिनके पांस आउसर की संभावनाय है वो परिवारबात भाई भतीजी के बाद बाहर रह जाता है प्रसाचार का भी कारण ये भी एक बन जाता है ताकि उसका कोई भाई भतीजी के आश्रा नहीं है तो लगता है चलो भई कहीं से खरीद करके कर जगा बना लूँ इस परिवारवाद से भाई भतिलावाद से हमें हर संस्थाओं में एक नफरत पैदा करनी पड़ी होगी जगरुकता पैदा करनी होगी तब हम हमारी संस्थाओं को बचा पाएगे संस्थाओं के उजवल भविश के लिए बहुत आवश्चक है उसी प्रकार से राजनीती में भी परिवारवाद ने देश के सामर्तों को सबसे सारा अध्याय किया है परिवारबादी राजनीती परिवार की भलाई के लिए होती है उसको देश की भलाई से कोई लेना देना नहीं होता है और इसलिए लाल के लिए की प्राची से तिरंगे जंडे के आन बान शान के निके भारत के समिधान का स्मानन करते हुए मैं देश वाच्यों को खुले मन से कहना चाहता हूँ आएए हिंदुस्तान के राजनीती के सुद्धी करण के लिए भी हिंदुस्तान की सभी संस्ताओं के सुद्धी करण के लिए भी हमें देश को इस परिवारबादी मानसिक्ता से मुक्ति दिला करके योग्यता के आधर पर देश को आगे ले जाने के और बढ़ना होगा यह निवारियता है वरना हर किसी का मन कुन्थित रहता है कि मैं उसके लिए योग्य था मुझे नहीं मिला क्योंकि मेरा कोई चाचा, मामा, पिता, दादा, दादी, नाना, नानी कोई वहाँ थे नहीं यह मनस्तिती किसी भी देश के लिए अच्छी नहीं मेरे देश के नौजवानों मैं आपके उजवर्स बन्विश के लिए आपके सप्रों के लिए मैं बाई पती जावाद के खिलाब लडाई में आपका साथ चाहता हूँ परिवारबादी राज रीती के खिलाब लडाई में मैं आपका साथ चाहता हूँ ये संवेधानिक जिम्मेवारी मानता हूँ मैं ये लोग कंत्र की जिम्मेवारी मानता हूँ मैं ये लाल के लिए के प्राचीर से कही गई बात की ताकत मैं मानता हूँ और इसलिए मैं आड़ आपकत अवसर चाहता हूँ हमने देखा पिछली दिनेों खेलों में एसा तो नहीं है कि देश के पास पहले प्रतिभाइश नहीं रही हूं एसा तो नहीं है कि खेल कुछ की दुनिया में हिंदुतान का जो जमान हमाली बेटे बेटिया कुछ कर निहींते लेकिन называется सिलेक्शन भाई भती जीबाद की चैन घर फर खिलाड़ियों को चैन होने लगा। पुरच़ ऑढर्दृ सिता से खेल के मblock में शामर्था का सम्मान होने लगा। आज देखिए दुनिया में खेल के मादान में भारत का तिरंगा फैरता है भारत का राष्ट्रगान गाया जाता है गर्व होता है और परिवार बाद से मुक्ति होती है भाई बतीजा बाद से मुक्ति होती है तो यह नतीज आते हैं